बीज़ेबी प्रदेश एधिक्ष व्यूटी शर्मा ने कॉंग्रिस पनिशान असादा उन्होंने कहा कि राहूल गांदी 2018 में किसानों के साथ जूट बोलकर चल किया था अब जनता उनके इस जूट को समझे चुकी है तो वहीं मंतरी अशुद्रा राज सिंधिया के नहीं लड़ना चाहती। तो गंबीरता के साथ उनके इस बिचार पर जरूर चिंदर करें देखिए चाहे प्रियंका गांधी हाए चाहे रावल गांधी है प्रियंका गांधी घवालिया राई थी कॉंग्रेस के नेताओं ने भग्ध पढ़ा दी उनकी वो हमारी सरकार पर आरूप लगा रही थी कि मेरे सामने लिस्ट लगी और लिस्ट खुब गई प्रियंका गांदी से जूट बुलबा करके रावल गांदी की स्रणी में ला करके उनको खड़ा कर दिया क्योंकि रावल गांदी 2018 में जूट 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 बोल करके चले गए थे और एक भी बात को वो पूरा नहीं कर पाए वो अब इस मद्यप्रदेस को तो मूह नहीं दिखा सकते दिखाया भी था तो ऐसे चुपचाप जैसे कोई आता है और चुपचाप भाग जाता है निकल गए जनता के सामने नहीं आये प्रियंका गांदी भी जूटी सावित हो गई उनके खिलाब भी भरजी पत्र के आरोप में भ्रम फेलाने के आरोप में मद्ध्य प्रदेश के अंदर हुई है तो प्रियंका गांदी जी आपको भी श्रीमान बंटाधार दिगुजय सिंग और स्रीमान करपसनात कमलनात ने आपको भी जूटा का साविध कर दिया किस मुँसे मद्ध्य प्रदेश आई या जूट चलकावें चलकावा राजनिति करने के लिए तो सनातन ये पूछना चाहता है अगर आप मद्धिप्रदेश की धर्ती पर पैर रख रही है तब पहले सोच करके आईए कि आपके इंडी गठमंदन के अंदर जिनोंने सनातन धर्म को हिंदू धर्म को खतम करने का जो संकल्प ले रहे हैं जो हिंदू धर्म को सनातन धर्म को एट्स कह रहे हैं इनके बारे में मद्धिप्रदेश प्रियंका जी पूछता है वो कॉंग्रेस के नेता जो कॉंग्रेस की आपकी विधायक हमारी मेहन जो रेगाओं की बिधायक है वो कह रही है कि कॉंगरेस के नेता मुझसे छेड़ छाड़ कर रहे हैं बेटी हूं तो बढ़ सकती हूं ये केवल नारा नहीं चल सकता आज गांधी जी की जैनती है इस पर आपने जवाब देना पड़ेगा मध्यप्रदेस की जनता भी आप से पूंग